Hello student, welcome once again dear student. एक बार फिर सभी लोगों का एक बार ईएडी परिवार में स्वागत है। आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत है ईएडी परिवार में। डियर स्टूडेंट, आज का जो छोटा सा सेशन है, आज जो है D F I L recruitment जो है D F C C I L ने डाला है। नोट चौबीस अप्रैल का है, ठीक है ना, आज ही के दिन का है। तो इसको हम पढ़ते हैं कि कितना वैकेंसी है। एक तरह से बहुत बड़ा ग्रेट अपॉर्चुनिटी भी है आपके लिए, इतना सारा पोस्ट, इतना बल्क पोस्ट। और ऐसा नहीं है कि एक ही ब्रांच में है, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि एक ही ब्रांच में है, ये तुम्हारा सभी ब्रांच में है, जैसे कि electrical, mechanical, civil and electronics. Even even जो नॉन टेक्निकल वाला विद्यार्थी हमारे चैनल से जुड़ा है, हमसे जुड़ा है, उनके लिए भी मैं आज बात करने वाला हूँ, ठीक है ना। चलो बात करते हैं, धीरे धीरे बढ़ाते हैं सेशन को आगे। देखिएगा, अगर हम टोटली बात करें टेक्निकल प्लस नॉन टेक्निकल को अगर एडिशन करके बात करूं तो एक हजार चौहत्तर, लगभग लगभग one more than one thousand post अभी है इसमें D F C C I L. समझ रहे हैं क्या बात को? चलो D F C C I L देखिएगा, अगर एक्चुअली आप बात करें इस कंपनी का तो ये आपका जो बात करें अगर आप रेलवे के जो पार्ट्स हैं उन पर ये मैन्युफैक्चरिंग का कंस्ट्रक्शन का काम कराती है, तो उसके लिए रिक्रूटमेंट करती है। तो चलो, जूनियर इंजीनियर हो, I T I में हो, बीटेक के लिए, सभी के लिए पोस्ट है। तो चलो धीरे धीरे पढ़ते हैं क्या नोटिस में ये बोल रहे हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इसका date of opening. Opening date जो है इसका ये चौबीस चार दो हजार इक्कीस, चौबीस चार दो हजार इक्कीस मतलब कि चौबीस अप्रैल को ये ओपन हो चुका है आज के दिन में। दूसरा चीज, इसका लास्ट डेट कब है? लगभग लगभग एक महीने का इसमें टाइम दिया गया है, तेईस मई दो हजार इक्कीस तक ये जो है अपना ओपन रहेगा। क्या बोला है देख, देख पा रहे हैं आप, पढ़ पा रहे हैं, इसमें लास्ट डेट कब तक है जरा पढ़ो। चलिए, तो ये आपका डेट हो गया है लास्ट, ठीक है जी। तो आपको टेंटेटिव डेट, तीन डेट तो आप ध्यान रखिए दो। सबसे पहले तो आपका डेट ऑफ फॉर्म फिल जो है आज से हो गया है चौबीस अप्रैल से। लास्ट डेट जो है इसका पच्चीस मई तक है, सॉरी तेईस मई तक है। और पेपर का जो टेंटेटिव डेट दिया है C B T computer based test होने वाला है दो हज़ार इक्कीस तक इसका पेपर हो जाने वाला है। तो चलिए जी, क्लिक आप ऑनलाइन करेंगे इसको। आप देखिएगा पोस्ट का अगर आप बात करें, सबसे पहले जूनियर इंजीनियरिंग की बात करते हैं। जूनियर इंजीनियर में पे स्केल देख रहे हैं आप पचास हजार से देख रहे हैं, इसके बीच में आपका पे स्केल रहेगा। जूनियर इंजीनियर में सिविल में बात करें तो बम्पर वैकेंसी है, इकतीस पोस्ट है आप देख पा रहे हैं। क्वालिफिकेशन की बात किया जाए तो ये ध्यान रखना भाई, सिक्सटी डिग्री तो चाहिए का, सबसे सिक्सटी परसेंट तो चाहिए चाहिए कम से कम। बैचलर डिग्री के लिए है और साठ परसेंट का पोस्ट चाहिए है, ठीक। अच्छा, नेक्स्ट आप बात करते हैं दूसरा दूसरा पोस्ट है इसमें जूनियर इंजीनियर का ऑपरेशन के लिए, ठीक है ना, बिल्डिंग ड्राइंग के लिए। तो यहाँ पर देखा जाए यहाँ पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, देखो ये नॉन टेक का पोस्ट है। नॉन टेक का पोस्ट का मतलब देखो, नॉन टेक्निकल का मतलब है कि इसमें आपका एम बी ए, ठीक है ना, आपका मार्केटिंग बिजनेस, मार्केटिंग में या बिजनेस में, ठीक है ना, इनमें सिक्सटी परसेंट इसमें एग्रीगेट चाहिए, जैसे आपका सिविल इंजीनियरिंग में था। जूनियर मैनेजर मैकेनिकल के लिए, मैकेनिकल ब्रांच के लिए, इवन आपका यहाँ पर भी mechanical engineering, electrical engineering, mechro, ठीक है ना, माइक्रो इंजीनियरिंग, या आप बात करें industrial engineering, production engineering, automobile, ये सारी branch, electric electronics and communication, electronics and engineering, इन सभी के लिए ये पोस्ट आप भर सकते हैं। कौन सा वाला? जूनियर इंजीनियर थर्ड वाला मैकेनिकल के लिए। चलो नेक्स्ट आते हैं पोस्ट एग्जीक्यूटिव। अब देखिए दूसरा पोस्ट आपका टू वाला, इसमें भी सिविल आपका एग्जीक्यूटिव सिविल, लेकिन इसमें प्योरली डिप्लोमा इन्होंने लिखा है, ठीक है, तीन साल का डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग में, ट्रांसपोर्टेशन के साथ आपका डिप्लोमा है, या सिविल इंजीनियरिंग कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी में है, या सिविल इंजीनियरिंग पब्लिक हेल्थ में, ये। लेकिन बात ध्यान रखना है कि साठ परसेंट का एग्रीगेट आपका होना चाहिए डिप्लोमा में, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं आपका इलेक्ट्रिकल ब्रांच में एग्जीक्यूटिव पोस्ट है, ठीक है ना, ए का पोस्ट है ये एग्जीक्यूटिव के लिए। तो अब देखें यहाँ पर बयालीस पोस्ट, बयालीस है, डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स दोनों में है, साथ साथ है। एग्रीगेट का यहाँ पर साठ परसेंट अगेन बात की गई है। चलो signal and telecommunication, telecommunication में एग्जीक्यूटिव के लिए ही पोस्ट है, जिसमें कि बहुत ज्यादा होता है भाई, सतासी पोस्ट, सत्तासी, तीन साल का diploma electrical and electronics, sixty percent का एग्रीगेट। अगेन आपका ऑपरेशन एंड बी डी के लिए जो है दो सौ सैंतीस, ये नॉन टेक्निकल का प्योरली पोस्ट है, इसमें केवल ग्रेजुएशन मांगा है। अगर आप देखें चौथे वाले में, चौथे वाले कॉलम में एग्जीक्यूटिव के लिए ऑपरेशन एंड बी डी के लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या बोला है, सिक्सटी परसेंट मार्क्स बोला है, और कोई भी ग्रेजुएशन होगा, बी एस सी बी ए जो भी है, इसके लिए आपका दो सौ सैंतीस, इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, टेक्निकल वाले विद्यार्थी भी कर सकते हैं, चलो कोई दिक्कत नहीं। मैकेनिकल ब्रांच के लिए अगेन देख रहे हैं आप कि तीन वैकेंसी है, डिप्लोमा इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग चाहिए और साठ परसेंट का आपका एग्रीगेट होना चाहिए। नेक्स्ट आते हैं, देखो जी बहुत बड़ा भरमार है भाई। इलेक्ट्रिकल में अगेन जूनियर एग्जीक्यूटिव के लिए एक सौ पैंतीस पोस्ट, साठ परसेंट का एग्रीगेट चाहिए, बट यहाँ पर मिनिमम दो साल का ड्यूरेशन कोर्स ये होना ही होना चाहिए, ठीक है ना। चलो इसको पढ़ते रहे आप साथ में। नेक्स्ट आते हैं signal and tele telecommunication junior executive के लिए एक सौ सैंतालीस पोस्ट आप देख पा रहे हैं। मैट्रिकुलेशन तो आपका होना चाहिए साठ परसेंट से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच के लिए सबसे बेहतरीन पोस्ट है ये, ठीक है। अब आते हैं जूनियर इंजीनियर, फिर से तुम्हारा नॉन टेक के लिए आ गया है, ठीक है, दो सौ पच्चीस पोस्ट, नॉन टेक का भी भरमार है और टेक्निकल का भी भरमार है। मैकेनिकल चौदह पोस्ट है, अगेन आपका मैकेनिकल इंजीनियरिंग में ब्रांच है, लेकिन इसमें क्या है, इलेक्ट्रिशियन, I T I के लिए ब्रांच, ये जो चौदह पोस्ट है टोटल वैकेंसी, चौथा कॉलम को पढ़ें आप, तो I T I वाले के लिए, ठीक है ना, अगर देखें तो सबसे बेस्ट ऑप्शन है ये, कम नहीं होता, सिक्सटी परसेंट का एग्रीगेट चाहिए इसमें भी, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच वाला भी इसमें भर सकता है। चलो अब आते हैं कुछ और आपको रिलैक्सेशन भी दिया है एज के रिलेशन में। अब देखिए एज का क्या रखा गया है, जूनियर मैनेजर के लिए अठारह से सत्ताईस का आपका लिमिट होना चाहिए, अगर इस इस आयु में आप हैं तो फॉर्म भरिएगा। एग्जीक्यूटिव के लिए अगर आप फॉर्म भर रहे हैं तो अठारह से तीस की उम्र में, जूनियर एग्जीक्यूटिव के लिए भर रहे हैं तो अठारह से तीस में। लेकिन ये आपका कास्ट के हिसाब से यहाँ पर कुछ रिलैक्सेशन दिया है, जैसे आप देख पा रहे हैं एस सी एस टी में ओ बी सी के बेस में कुछ रिलैक्सेशन दिया है, पंद्रह साल से लेकर आपका एस सी में, तेरह साल का ओ बी सी में दिया गया है। चलो अब डायरेक्ट हम पहुंचते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पे, ज़्यादा कहानी नहीं पढ़ना है, डायरेक्ट इंपॉर्टेंट पार्ट पर हम पहुंचेंगे नीचे। देखो यहाँ पर रिलैक्सेशन सबके लिए एक्स सर्विसमैन जो होता है, ये गवर्नमेंट के जो नॉर्म्स होते हैं। अब देखो यहाँ पर देख पा रहे हैं कि जूनियर इंजीनियर का, जूनियर मैनेजर का सिविल के लिए कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ठीक है ना, पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, इंटरव्यूज है, मेडिकल टेस्ट है, ये सारे इसमें जो जो देख रहे हैं आप, इसमें क्रॉस है इसका मतलब ये नहीं होना है, जिसमें सही है इसका मतलब ये होने हैं। हर एक ब्रांच के हिसाब से जिसमें भी आप फॉर्म भरोगे आप देख पा रहे हैं इसको। चलो अब आते हैं कि पेपर कैसे होगा। मेन तो यही है ना कि सिलेबस क्या रहेगा और पेपर कैसे होगा। तो कंप्यूटर बेस्ड पूरा का पूरा दो घंटे का ये पेपर होने वाला है। आप किसी भी ब्रांच से हैं, electrical, mechanical, civil, electronics, I T I, दो घंटे का पेपर होगा। और अब मैं आपको सिलेबस की तरफ जाते बढ़ते आ रहा हूं। अब नेगेटिव मार्किंग भी है भाई, ऐसा नहीं कि आप क्वेश्चन को करते रहो, ऐसा नहीं, गलती मत करिएगा। पॉइंट टू फाइव का नेगेटिव मार्किंग है हर एक ब्रांच के पेपर के लिए। अब देखिएगा वेटेज को देखना, अब आगे बढ़ते हैं, हम ज्यादा समय नहीं लगाते हैं यहाँ पर, आगे बढ़ते हैं डायरेक्टली यहाँ पर। अब देखो फीस का रिलैक्सेशन मैंने आपको बता दिया है पहले ही, हजार, नौ सौ और सात सौ। आप जोन सा पोस्ट के लिए भर रहे हैं, जूनियर मैनेजर हो या एग्जीक्यूटिव हो या जूनियर आपका एग्जीक्यूटिव हो, इनके लिए पोस्ट का जो है मैंने आपको सिखा दिया है। अब आते हैं लास्ट पार्ट, सिलेबस पे पार्ट पे, लास्ट पार्ट आपका बचा है, सिलेबस क्या रहेगा रिस्पेक्टिव ब्रांच के बेस पर। चलो देखते रहेंगे, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें फालतू आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैं डायरेक्ट पॉइंट टू पॉइंट ले जा रहा हूँ, दो चीज़ें आपके काम आने वाला। अब देखो, ठीक, देखते रहें। अब आते हैं हम, ये तुम्हारा जो है जो कास्ट का एस सी का जो का तो सर्टिफिकेट दिखाएगा उसके बारे में है ये, ठीक है ना। चलो ये आपको अटैच करना है, उसमें जब फॉर्म फिल करोगे ना अटैच करना है। अब आते हैं विद्यार्थियों, ये सारा तुम्हारा जब ऑनलाइन आप खोलोगे तो सब कुछ दिखता देखेगा आपको, ठीक है ना। सिलेबस पे जाने वाला हूँ मैं आपको, ये देखो ये फॉर्म का प्रारूप है इस तरह से, ये देखो, अब अब आते हैं, यहाँ पर लिखा है सबसे पहले तो टोटल आपके क्वेश्चन क्या होंगे, मैं सभी ब्रांच को बता रहा हूँ, ठीक है ना। एक सौ बीस क्वेश्चन आपके होने वाले, एक सौ बीस क्वेश्चन। जूनियर मैनेजर सिविल की बात की है जिसका पोस्ट कोड है ग्यारह, चौबीस क्वेश्चन होंगे पार्ट वन, चौबीस क्वेश्चन पार्ट वन में, छियानवे क्वेश्चन होंगे पार्ट टू। अब बोलेंगे सर चौबीस क्वेश्चन किसके आएंगे? जनरल नॉलेज के आएंगे, जिसमें कि जी एस आता है, जिसमें कि हिस्ट्री, आपका जी के, ये सारी चीजें, आपका करंट अफेयर, जिसमें कि जनरल एप्टीट्यूड, थोड़ा बहुत मैथ्स का क्वेश्चन, रीजनिंग का क्वेश्चन, ये चौबीस क्वेश्चन आएंगे आपके, ठीक है, पार्ट वन। छियानवे क्वेश्चन आएंगे आपके इंजीनियरिंग के, जिसमें कि solid mechanics, structure analysis, construction material, इन सभी सब्जेक्ट को पढ़ना होगा आपको, इसी के बेस पर सिलेबस बनाया। सॉइल मैकेनिक्स पढ़ना पड़ेगा, steel, transportation, municipal solid waste, आपका हाईवे इंजीनियरिंग, ट्रैफिक इंजीनियरिंग। अब आते हैं जूनियर मैनेजर, इसमें आपको जनरल नॉलेज है चौबीस मार्क्स का और छियानवे मार्क्स है, इसके बेस पर आपको सारे सिलेबस दिखा है, ठीक है ना, क्योंकि एम बी ए उसमें आपका क्वालिफिकेशन मांगा गया था। अब मैकेनिकल के लिए फिर से अगेन चौबीस मार्क्स का तो कॉमन ही रहेगा, बट छियानवे का रिस्पेक्टिव ब्रांच मैकेनिकल का जो सिलेबस रहता है इंजीनियरिंग का उसका आएगा। एग्जीक्यूटिव सिविल के लिए अगेन चौबीस मार्क्स का वो रहेगा और छियानवे मार्क्स क्वेश्चन का, सॉरी छियानवे क्वेश्चन का ये तुम्हारा सर्वेइंग, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, ये सारी चीजें रहेंगी। आप देख पा रहे हैं क्वेश्चन फिगर को। अब आते हैं एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल में। इलेक्ट्रिकल में क्या रहेगा, अगेन आपका चौबीस क्वेश्चन तो वही रहेंगे सेम जो अभी हर एक ब्रांच में हो रहा है, बट छियानवे क्वेश्चन जो रहेंगे circuit analysis, machines, electronics measurement, control system, material system, ये सबसे रहेगा, ठीक है। अब आते हैं एग्जीक्यूटिव सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन, ठीक है ना, I T I वालों के लिए का सिलेबस है सेम। नेक्स्ट आते हैं एग्जीक्यूटिव ऑपरेशन के लिए, तो ये सारा सिलेबस उन्होंने दे रखा है मैकेनिकल के लिए भी, ये सारा सिलेबस मैंने आपको दिखा दिया कि इस तरह से रहेगा। जूनियर एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल के लिए थोड़ा सा अलग है। जूनियर एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल के लिए पोस्ट कोड थर्टी वन जो भरोगे आप, साठ क्वेश्चन रहेंगे आपके पार्ट वन में, जिसमें general knowledge, numerical ability, general aptitude, reasoning, general science, general science भी रहेगा इसमें, तो सिलेबस थोड़ा सा अलग है। और पार्ट टू में साठ क्वेश्चन रहेगा, electric circuit, field, signal system, electrical machine, power system, control system, electrical electronics measurement, analog and digital electronics, power electronics and drive, ठीक है। ये सब आपका सिलेबस मैंने आपको दिखाया था। तो फाइनली भाई इस ग्रेट अपॉर्चुनिटी को मत छोड़ने देना, अपने हाथ से छोड़ने देना, इसको प्रॉपर तरीके से सिलेबस का कोड आज से ही लग जाओ और पोस्ट को ये समझो कि आप निकालोगे, ठीक है ना। चलिए तो आज के सेशन को यहीं पर समाप्त करते हैं। आप फॉर्म को भरें और तैयारी को कैसे करना है और किस तरह से करना है, हमारे सभी रिस्पेक्टेड ब्रांच के हिसाब से सभी से आप बात कर सकते हैं, डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो के नीचे आपके लिए हेल्पलाइन नंबर दिया है कि D F C C I L के लिए कैसे तैयारी करें सर, कौन सा कोर्स से लेने से हमें फ़ायदा होगा, आप इलेक्ट्रिकल हैं या मैकेनिकल से हैं या सिविल, ठीक है ना। बहुत अच्छे से डिजाइन किया हुआ है, पढ़ाया हुआ है हमने कोर्स में, तो आप टेंशन न लें इस चीज़ का, आप गारंटेड है, सारा सिलेबस कवर करा गया है, ठीक है। तो आप जो है लग जाएं अब आज से ही, ठीक है। चलिए धन्यवाद।